So next is speculation. It is very interesting concept. Uh, अभी तक जितना भी हम लोगों ने डिस्कस किया है वो इस पॉइंट ऑफ व्यू से डिस्कस किया है कि किस तरीके से आप एक्सचेंज रेट फ्लक्चुएशंस को अवॉइड करें, क्योंकि as a importer and exporter you always believe कि आपके पास एक stable sort of exchange rate होना चाहिए जहाँ पे आप ट्रेडिंग कर रहे हो। लेकिन कुछ कम्युनिटी में या कंट्रीज़ के अंदर कुछ ऐसे लोग भी होते हैं जो इस फ्लक्चुएशन को इनफैक्ट एक्सेप्ट भी करते हैं और बाज़ औक़ात इसको ढूंढते भी हैं डिफरेंट करेंसीज़ में। जैसे सपोज़ पाकिस्तान के अंदर ये लोग अवेलेबल होंगे जो ये देख रहे होंगे कि कहाँ पे फ्लक्चुएशंस करेंसीज़ के अंदर हो रही हैं और कहाँ पे पैसा बनाया जा सकता है। यहाँ पे यही एक सिंपल पैटर्न होगा। सपोज़ अगर मैं एक स्पेकुलेटर हूँ तो मेरा एक आइडिया ये होगा कि मुझे अगर ये लग रहा हो कि कल को सपोज़ पाकिस्तान में being a resident of Pakistan, तो इफ़ अगर मुझे ये लगता है कि आज एक्सचेंज रेट है suppose one dollar against one seventy six rupees, suppose if I am anticipating that कि ये जो है तीन माह के बाद ये वन डॉलर के अगेंस्ट वन नाइन्टी फाइव रुपीज़ हो जाएगा। सो इस केस के अंदर मैंने ये ये एक सपोज एंटिसिपेशन की है, तो एज आ स्पेकुलेटर मुझे इमीडिएटली ये करना चाहिए कि मुझे फ़ॉरेन करेंसी को बाय करना चाहिए और फिर एक सर्टन टाइम जिसको हम थ्री मंथ्स कह रहे हैं, उस थ्री मंथ्स के बाद मुझे उसको सेल कर देना चाहिए और जो गैप मैंने एंटिसिपेट किया था वो मुझे प्रॉफिट की फॉर्म में नज़र आएगा। इसी तरीके से अगर मुझे सपोज़ उल्टा नज़र आ रहा है तो मैं रिवर्स बैक ये करूँगा कि उसको कन्वर्ट करूँगा लोकल करेंसी के अंदर डॉलर्स की परचेज़ करके या उसको बाय करके और फिर वहाँ से पैसे बनाऊँगा। सो, इसको एक एग्जांपल के थ्रू करते हैं। सपोज़ अब वंस अगेन हम वही बेसिक आइडियाज़ को with the help of example समझने की कोशिश करते हैं। If a speculator think that the spot rate of a foreign currency, in that case अगर हम बात करें डॉलर और जो है यूरो की बात करें तो उसी केस के अंदर हम यूरो की एग्जांपल लेते हैं इसको, क्योंकि हम फॉरेन करेंसी कह रहे थे। तो if the speculator think that forward spot rate of a foreign currency will rise.
She can buy she can buy the currency now, hold it on deposit a bank for resale later. तो क्या वंस अगेन होगा, मैं जैसे अभी एग्जांपल ली थी कि मुझे ये पता है कि अगर स्पॉट रेट बढ़ जाएगा फ्यूचर में तो मैं क्या करूँगा, वो करेंसी बाय करूँगा, उसको बैंक में रखूँगा and ultimately after some time उसको सेल कर दूँगा। Then profit on each foreign currency equal to the spread between buying SR and selling SR. That means spot rate जो है वो बाइंग के वक्त क्या था और स्पॉट रेट जो सेलिंग के वक्त था वो क्या था। इस केस के अंदर अल्टीमेटली मेरा जो स्पेकुलेशन होगी, जो मेरे एंटिसिपेशन होगी, अगर वो ठीक होती है तो वंस अगेन ये हंड्रेड परसेंट गारंटी नहीं होती, ऑल दो वेरियस इंडिकेटर्स देखे जाते हैं जिसकी वजह से ये स्पेकुलेशन मार्केट के अंदर होती है। उसके अंदर वंस अगेन बेशुमार किस्म के सपोज़ आपके पास लीड्स होती हैं या आपको हिंट मिलते हैं जिसके थ्रू आप प्रिडिक्शन कर सकते हैं, और ये भी हंड्रेड परसेंट गारंटी नहीं होती कि आपकी प्रेडिक्शंस ठीक हों। सपोज़ अगर मैंने प्रेडिक्ट किया है कि suppose once again Pakistani dollar, Pakistani rupee और यूएस डॉलर की अगर एग्जांपल लें तो मैंने एज्यूम ये किया है कि फ्यूचर के अंदर जो है ये 170 से 180 जाएगा। हो सकता है आ, कुछ ऐसी इंटरनेशनल डेवलपमेंट हो गई हैं जिसकी वजह से 170 की बजाय 80 पे जाने की बजाय वो 160 पे आ गया है। So in that case speculator will be in loss. इसी तरीके से अगर इसका दूसरा एंगल देखें तो if he thinks spot rate will fall, अगर उसको ये लग रहा है कि स्पॉट रेट कम हो जाएगा तो वो क्या करेगा? He will basically buy a foreign currency, foreign currency वो बाय करेगा करंट रेट के ऊपर, exchange it into the foreign domestic currency. अगर हम इस केस की एग्जांपल लें जो भी हम बात कर रहे हैं, बड़ी सिंपल सी एग्जांपल है, तो फ़र्ज़ किया आज जो है वो एक्सचेंज रेट है डॉलर एंड पाकिस्तानी रुपी का 170 टू 1, सपोज वन डॉलर के अगेंस्ट 170 रुपीज़ देने पड़ते हैं। और अगर कल को ये लगता है कि ये जो रेट है ये कम हो जाएगा, it will be 160, अगर स्पेकुलेटर ये एज्यूम करता है तो स्पेकुलेटर क्या करेगा, इसमें से भी पैसे बना सकता है, वो फॉरेन करेंसी को बाय कर लेगा। In that case foreign currency is US dollar, क्योंकि हम पाकिस्तान के रिस्पेक्ट देख रहे हैं, तो वो डॉलर को बाय करेगा, डॉलर को बाय करने के बाद उसको कन्वर्ट करेगा इन पाकिस्तानी रुपीस।
अब ये पाकिस्तानी रुपीस को वो जाके बैंक में डिपॉजिट करवा देगा for three months. Suppose hundred thousand है या may be more than that, तो थ्री मंथ्स तक वो इस इंटरेस्ट को जो है कमाएगा उस डोमेस्टिक करेंसी को जो उसने बैंक में डिपॉजिट करवाई है। अब जब थ्री मंथ्स गुजरते हैं और जैसे उसने एंटिसिपेट किया है तो वो क्या करेगा कि करेंसी, डोमेस्टिक करेंसी को फिर आप उस करंट स्पॉट रेट के ऊपर परचेज़ कर लेगा। That may be 160 और even may be lower than that 150। 150 के ऊपर परचेज़ करेगा और अपनी बॉरिंग्स को वापस कर देगा जो उसने फॉरेन करेंसी बाय की थी। सो, इस केस के अंदर यहाँ पे वंस अगेन उसने जो है वो गेन लिया है, may be ten rupees, but condition is that once again जो स्पेकुलेटर्स है उसकी एंटिसिपेशंस ठीक होनी चाहिए। वंस अगेन जो करंट स्पॉट रेट जो है वो लोअर होना चाहिए इंटरेस्ट चार्जेस को कवर करने के लिए। अब आ, ऐसा ना हो, इसी एग्जांपल में अगर बात करते हैं कि करंट रेट था आपका सपोज जो उस वक्त स्पॉट रेट था जब आपने बाइंग की थी फॉरेन करेंसी की 170 टू वन डॉलर, लेकिन आपने सपोज एज्यूम करते हैं कि आपने एट परसेंट इंटरेस्ट किया, अर्न किया, लेकिन अगर आपके पास फॉल नहीं आया इतना एट परसेंट का, वो जस्ट फाइव परसेंट का आया, तो फिर यू कैन इमेजिन दैट कि आपने 170 में वो परचेज़ की, फिर 165 में वो वापस कर रहे हैं और जस्ट आपको 162 के हिसाब से इंटरेस्ट या आठ परसेंट इंटरेस्ट मिला है, कुछ भी आप कह लें। तो इस केस के अंदर यहाँ पे जो स्प्रेड या जिसे आप कह सकते हैं गैप जो है वो होना चाहिए, तभी स्पेकुलेटर को फ़ायदा होगा। ये ना हो कि जो उसने प्रिडिक्ट किया था वन सेवेंटी से वन सिक्सटी, टेन की कमी का, लेकिन जो इंटरेस्ट पेमेंट हुई है उसको उससे सपोज़ जो है वो डिफरेंट मिली है, तो इस केस के अंदर स्पॉट रेट को एटलीस्ट कम होना चाहिए जो उसने इंटरेस्ट पेमेंट की है। तो वंस अगेन अगर हम इसको इन शॉर्ट देखें तो speculator can gain in both ways. अगर वो स्पेकुलेट करता है या अगर वो प्रिडिक्ट करता है कि फ्यूचर के अंदर जो है वो आपकी जो एक्सचेंज रेट है वो फ्लक्चुएट करेगा और इस पर्टिकुलर नंबर तक करेगा, तो उसके हिसाब से वो सेल भी कर सकता है फॉरेन करेंसी को या बाय भी कर सकता है फॉरेन करेंसी को to get benefit out of this speculation. तो यहाँ पे स्पेकुलेशन का बेसिक आइडिया तो क्लियर होता है।